नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में बड़े पैमाने पर DSP का तबादला। BPSC Phase-3 शिक्षक भर्ती परीक्षा आज से शुरू। Bihar में Kisan Call Center की हुई शुरुआत। चुनाव में लगने वाले वाहनों का रेट हुआ तय। एमएस धोनी को लेकर सुरेश रैना ने कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में बड़े पैमाने पर DSP का तबादला। Bihar में बड़े पैमाने पर DSP का तबादला हुआ है। लोकसभा के चुनाव से पहले प्रशासनिक फेरबदल किया गया है। राज्य में कुल एक सौ तिरपन DSP का ट्रांसफर किया गया है। पटना विशेष कार्य बल से दिनेश कुमार पांडे को अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी बनाया गया है और इसी तरह जमुई के पुलिस उपाधीक्षक अभिषेक सिंह को पटना में अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के पद पर नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि कुल एक सौ तिरपन पदाधिकारियों का तबादला किया और इससे पहले भी इस महीने आईएएस और आईपीएस का तबादला किया गया था। सामान्य प्रशासन विभाग ने जहानाबाद, कटिहार, सीतामढ़ी के डीएम सहित कई विभाग के सचिव और प्रधान सचिव का तबादला किया था। BPSC Phase-3 शिक्षक भर्ती परीक्षा आज से शुरू। BPSC Phase-3 की शिक्षक भर्ती परीक्षा आज से शुरू हो गई है। दो पालियों में परीक्षा ली जा रही है। पहली पाली की परीक्षा सुबह के साढ़े नौ बजे से लेकर दोपहर के बारह बजे तक हुई है, जबकि दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर के ढाई बजे से लेकर शाम के पांच बजे तक निर्धारित है। आयोग की ओर से कदाचार मुक्त परीक्षा का आयोजन किया गया है। वहीं परीक्षा को लेकर कई इलाकों में परीक्षार्थियों की भीड़ देखने को मिली है। बताया जाता है कि कई जिलों में होटल और रेस्टोरेंट फुल हो गए। रेलवे स्टेशन पर भी अभ्यर्थियों की भीड़ देखने को मिली। यूपी से भी कई अभ्यर्थी परीक्षा देने के लिए Bihar पहुंचे और इस कारण स्टेशन पर भी कुछ परीक्षार्थियों को रात गुजारनी पड़ी। जन भागीदारी videography प्रतियोगिता में विजेताओं का नाम घोषित, लाखों का मिलेगा इनाम। Bihar सरकार ने सूचना एवं जनसंपर्क पैच Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा आयोजित जन भागीदारी videography प्रतियोगिता में विजेताओं का नाम घोषित कर दिया और इस प्रतियोगिता की थीम प्रगति के पथ था और इसमें अररिया के अल्ताफ हुसैन ने प्रथम स्थान हासिल किया। आपको बता दें कि बक्सर की सोनी कुमारी को द्वितीय पुरस्कार मिला है। वहीं पटना के इंद्रसेन कुमार जायसवाल तृतीय स्थान पर है। अन्य 16 प्रेरणा पुरस्कृत विजेताओं के नामों की भी घोषणा हुई है। पहले स्थान पर आने वाले विजेता को एक लाख का इनाम मिलेगा, जबकि दूसरे स्थान पर आने वाले विजेता को पचास हजार का इनाम दिया जाएगा और, और इसके अलावा तीसरे स्थान पर आने वाले पच्चीस हजार का इनाम पाएंगे। अन्य लोगों को प्रेरणा के तौर पर एक हजार रुपए दिए जाएंगे। Bihar में Kisan Call Center की हुई शुरुआत।
Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 811 करोड़ रुपए की लागत की 20 योजनाओं का शुभारंभ किया है और साथ ही चार कृषि ज्ञान वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। आपको बता दें कि राज्य में Kisan Call Center की शुरुआत की गई है और इसके अलावा आत्मा योजना और राजकीय बीज गुणन प्रक्षेत्रों की घेराबंदी, कृषि प्रसाद योजना, कृषि यांत्रिकरण राज्य योजना, Bihar मक्का विकास योजना, मधुमक्खी पालन और मधु उत्पाद कार्यक्रम आदि की शुरुआत की गई है और इस दौरान कृषि विभाग के सचिव संजय अग्रवाल भी मौजूद रहे। उन्होंने जानकारी दी है कि कृषि वाहन के द्वारा किसानों को कृषि संबंधित सूचना दी जाएगी और इसके साथ ही उनकी समस्याओं का समाधान होगा। राज्यपाल ने विश्वविद्यालय को परीक्षा के लिए अपना सिस्टम तैयार करने की दी सलाह। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने विश्वविद्यालयों को परीक्षा नामांकन और एग्जाम के रिजल्ट के लिए अपना सिस्टम तैयार करने की सलाह दी है। वहीं विश्वविद्यालय के पत्र विलंब होने की बड़ी वजह आउटसोर्सिंग कंपनियां हैं। ये परिणाम जारी करने के साथ ही रिजल्ट देने में मनमानी करती है, इस कारण इससे छुटकारा पाना जरूरी है। कुलाधिपति ने कहा है कि पिछले दिनों उन्हें बताया गया कि लखनऊ की एक एजेंसी विश्वविद्यालय को लगातार धमकी दे रही है और ये समय पर मूल्यांकन के अंक को उपलब्ध भी नहीं कराते हैं। इस कारण कुलाधिपति ने कहा है कि बेहतर है कि विश्वविद्यालय अपना सिस्टम तैयार करे। विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस आज। आज पूरा विश्व विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मना रहा है। इस मौके पर Bihar सरकार की सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने सभी प्रदेश और देशवासियों को बधाई और शुभकामनाएं दी है और इसके साथ ही कहा है कि हम सभी लोगों को मिलकर उपभोक्ता के रूप में अपने अधिकार और जिम्मेदारी के प्रति जागरूक बनने का संकल्प लेना होगा। मालूम हो कि साल उन्नीस सौ तिरासी से विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस की शुरुआत की गई थी और हर साल 15 मार्च के दिन इस दिन को मनाया जाता है। ये दिन दुनिया भर के उपभोक्ताओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने का दिन है। jamabandi की शर्त के बाद निबंधन में आई कमी। jamabandi की शर्तें लागू हो जाने के बाद निबंधन में 70% तक की कमी दर्ज की गई है। इस कारण राजस्व पर बुरा असर पड़ा है। जानकारी के अनुसार पहले राज्य में 5000 दस्तावेजों का हर दिन निबंधन किया जाता था, लेकिन अब ये घटकर 1500 तक हो चुका है और इसका असर राजस्व के लक्ष्य पर पड़ने लगा है। राजस्व के लक्ष्य को हासिल कर पाना अब आसान नहीं रह गया है। बताया जाता है कि 20 दिनों में महज एक सौ सतासी करोड़ ही राजस्व वसूला गया। वहीं फ्लैट और अपार्टमेंट की बिक्री के लिए jamabandi से जुड़ा हुआ नया नियम प्रभावी नहीं है। Bihar में रसोइयों का बढ़ सकता है मानदेय। Bihar में मध्याह्न भोजन बनाने वाले रसोइयों के लिए अच्छी खबर है। आगामी पीएम पोषण के प्रोग्राम अप्रूव्ड बोर्ड में मानदेय पर बात बन जाने के बाद सभी रसोइयों का मानदेय एक हजार से बढ़कर तीन हजार तक हो सकता है। बताया जाता है कि जल्द ही पीएम पोषण योजना अप्रूव्ड बोर्ड की बैठक का आयोजन होगा और रसोइयों को राज्य सरकार के द्वारा मिलने वाली छह सौ पचास रुपए की राशि को बढ़ाने पर बात चल रही है। जानकारी के अनुसार Bihar राज्य के स्कूलों में कार्यरत मध्याह्न भोजन के रसोइयों के मानदेय बढ़ाने को लेकर प्रस्ताव भेजा गया है।
पटना विश्वविद्यालय में एक साल बाद प्रवेश परीक्षा के आधार पर होगा दाखिला। पटना विश्वविद्यालय में एक साल के बाद प्रवेश परीक्षा के आधार पर दाखिला लिया जाएगा। बीए, बीएससी और बीकॉम में नामांकन में दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा का आयोजन होगा। मालूम हो कि राज्य में प्रवेश परीक्षा के आधार पर सिर्फ पटना विश्वविद्यालय में दाखिला होता है और पीयू प्रशासन की ओर से राजभवन को इसके लिए प्रस्ताव भेज दिया गया है। राजभवन से अनुमति प्राप्त हो जाने के बाद आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मालूम हो कि पटना विश्वविद्यालय में पिछले साल इंटर के अंक के आधार पर स्नातक में दाखिला हुआ था और पिछले साल आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने के बाद नामांकन प्रक्रिया में बदलाव किया गया है, लेकिन अब प्रवेश परीक्षा के लिए राजभवन को प्रस्ताव भेजा गया है। तालाब की खुदाई के दौरान मूर्ति को जब्त करने पर लोग आक्रोशित। Bihar के जहानाबाद जिले में तालाब की खुदाई के दौरान राधा कृष्ण की मूर्ति को बरामद किया गया और उसके बाद मौके पर लोगों की भीड़ जमा हो गई। आपको बता दें कि ग्रामीण पूजा पाठ में जुट गए और उसके बाद प्रशासन की ओर से मूर्ति को जब्त कर लिया गया। इसके बाद स्थानीय लोग आक्रोशित हो गए। लोगों ने पुलिस पर पथराव कर दिया। वहीं पुलिस ने चार लोगों को इस मामले में हिरासत में लिया है। घटनास्थल पर जिलाधिकारी और एसपी दल बल के साथ पहुंचे और उसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को खदेड़ कर सड़क जाम को हटाया। फिलहाल स्थिति नियंत्रण में है। प्रशासन के द्वारा मौके पर कैंप किया जा रहा है। आपको बता दें कि ये पूरी घटना जिले के काको थाना क्षेत्र के खास काको की है। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन में solver gang पर कार्रवाई। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन में solver gang पर कार्रवाई की गई है। पुलिस ने एक नेटवर्क का खुलासा किया। बताया जाता है कि 300 से अधिक परीक्षार्थियों को परीक्षा में शामिल कराने की तैयारी की जा रही थी। कई लोगों से एक सप्ताह से सवालों को हल कराया जा रहा था और इसकी सूचना मिलते ही पुलिस ने स्पेशल टीम का गठन किया था। झारखंड के एक निजी होटल में छापेमारी कर पुलिस ने सैकड़ों लोगों को हिरासत में लिया है। Bihar लोक सेवा आयोग के सचिव का कहना है कि अभी किसी भी तरह की पेपर लीक की सूचना सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि फिलहाल इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि solver gang जो प्रश्न को सॉल्व कर रहे थे वो सवाल आज की परीक्षा में पूछे गए हैं या नहीं। फिलहाल मामले की जांच की जा रही है। पति पत्नी फर्जी सीबीआई अधिकारी बन लोगों से करते थे पैसों की वसूली। Bihar के वैशाली जिले के हाजीपुर थाना क्षेत्र की पुलिस और डीआईयू की टीम ने स्पेशल चौक के पास से एक महिला समेत चार फर्जी सीआईडी अधिकारी को गिरफ्तार किया। इन्हें फिलहाल जेल भेज दिया गया है। बताया जाता है कि इनमें दो पति पत्नी फर्जी सीबीआई अधिकारी बनकर लोगों से वसूली करते थे। लोगों को डरा धमकाकर पैसे वसूलते थे, साथ ही पैसे नहीं देने पर गिरफ्तारी की धमकी देते थे। गिरफ्तार लोगों के पास से पुलिस ने छह मोबाइल फोन और फलो मानवाधिकार अपराध नियंत्रण सामाजिक न्याय परिषद का परिचय पत्र और चार हजार रुपए नकद बरामद किया है।
चुनाव में लगने वाले वाहनों का रेट हुआ तय। चुनाव में लगने वाले वाहनों का रेट तय कर दिया गया है। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर गाड़ियों से संबंधित अहम जानकारी सामने आई है। आयोग ने कहा है कि जीप और कार को एक हजार रुपए तो मोटरसाइकिल को तीन सौ पचास रुपए दिए जाएंगे। परिवहन विभाग ने वाहनों के अधिग्रहण की दर को तय किया है और इसके तहत auto, bus, Scorpio, Innova, truck, dumper आदि के रेट तय कर दिए गए हैं। वहीं इस बार चुनाव के लिए अधिकृत किए गए वाहनों की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इसके लिए वीएमएस यानी कि व्हीकल मैनेजमेंट सिस्टम को तैयार किया गया है। चुनावी बॉन्ड पर आरजेडी सांसद ने दिया बयान। चुनावी बॉन्ड पर आरजेडी सांसद मनोज झा ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि आज इसे लोग देख रहे हैं, लेकिन हर किसी को इसके बारे में पहले से ही पता था। राजद के सांसद ने कहा है कि ईडी की रेड होती है और इसके बाद चुनावी बॉन्ड को खरीदा जाता है। लोकतंत्र की हत्या की जा रही है। वहीं दूसरी ओर राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचार्य ने भी चुनावी बॉन्ड पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि झूठे वादे, झूठी गारंटी, झूठी इनकी सारी कहानी, देख लो लुटेरों, भ्रष्टाचार, चंदाखोरों की कारस्तानी। एम एस धोनी को लेकर सुरेश रैना ने कही ये बात। 22 मार्च से आईपीएल की शुरुआत होने जा रही है। एम एस धोनी एक बार फिर से एक्शन में नजर आएंगे। वहीं उनको लेकर सुरेश रैना ने कहा है कि धोनी की सबसे अच्छी बात यह है कि वो आईपीएल की शुरुआत से एक महीने या फिर तीन सप्ताह पहले ही चेन्नई पहुंचते हैं और गर्मी की परिस्थिति में भी करीब दो घंटे तक बल्लेबाजी करते हैं और उसके बाद वो जिम में ट्रेनिंग करते हैं। इस दौरान उनकी टीम के साथियों के साथ उनकी अच्छी बनती है। सुरेश रैना ने कहा कि उनके ख्याल से ये जादुई है। इधर पूर्व क्रिकेटर रॉबिन उथप्पा ने कहा है कि उन्हें लगता है कि धोनी अगर व्हीलचेयर भी पर भी होंगे तो सीएसके उन्हें खिलाना चाहेगा। व्हीलचेयर से उतरो, बल्लेबाजी करो और वापस जाओ। धोनी के लिए बल्लेबाजी कोई समस्या नहीं है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है सन्नी कुमार, रविंद्र पासवान, संजीव कुमार, राम कुमार यादव, राजकिशोर महतो, मोहम्मद नसीम अख्तर, अनवर करीम खान, उमेश श्रीदेव, सदुल्ला पालवी, नौशाद रजा, मदन लाल गुप्ता, रंजीत मिश्रा, योगेंद्र पासवान, मोहम्मद शकीर हुसैन, वेद प्रकाश सिंह, लक्ष्मी मेहता। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार क्या साल 2024 का आईपीएल मैच महेंद्र सिंह धोनी का आखिरी आईपीएल है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूले। धन्यवाद।